नमस्कार, आज हम white sauce pasta बनाएँगे। ये बच्चों का फेवरेट और सबको बहुत पसंद आता है। इसको बनाने के लिए एक कप pasta लिया है 300 ml दूध लिया है, आधा कप चीज़ लिया है ग्रेट किया हुआ, मैदा डेढ़ चम्मच, बटर डेढ़ चम्मच, एक पिंच काली मिर्च पाउडर, ऑरिगेनो एक चौथाई छोटी चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, ऑयल दो बड़े चम्मच, चिल्ली फ्लेक्स, स्वीट कॉर्न दो बड़े चम्मच, दो लहसुन की कलियाँ। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम बटर डाल देंगे और आंच को हम धीमा रखेंगे। आप इसकी जगह घर का बना हुआ बटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आंच को हम धीमा ही रखेंगे और उसमें मैदा डाल देंगे। सबसे पहले हम वाइट सॉस बनाएंगे और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे धीमे आंच पर ताकि जो बटर है वो जले ना। अब हम इसमें लहसुन की कलियां डाल देंगे। इनको हम अच्छी तरह से भूनेंगे लो फ्लेम पर जब तक इसकी खुशबू ना आ जाए और इसका हल्का सा कलर जो है चेंज होना चाहिए। कलर चेंज हो गया है, मैदा हमारा हल्का भुन गया है। अब हम इसमें दूध डाल देंगे। आंच को हम धीमा ही रखेंगे, दूध को धीरे से डालेंगे और लगातार चलाते रहेंगे ताकि इसमें लम्स ना बने। हम इसको तब तक लगातार चलाते रहेंगे जब तक इसमें एक बॉईल ना आ जाए। बॉईल आना शुरू हो गया है और थिक होना शुरू हो गई है। हम इसको हिलाते ही रहेंगे जब तक ये अच्छी तरह से क्रीमी टेक्सचर में ना आ जाए और सॉफ्ट हो जाए। सॉस जो है गाढ़ी होना शुरू हो गई है और सॉफ्ट भी हो गई है, क्रीमी टेक्सचर में आ गई है। ये ज़्यादा गाढ़ी नहीं होनी चाहिए, गिरने की कंसिस्टेंसी में होना चाहिए। हमें इसको ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना चाहिए, ऐसे फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में चाहिए। वाइट सॉस बनकर तैयार हो गई है। चलिए अब हम pasta बनाते हैं। एक कढ़ाई लेंगे और उसमें पानी थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और एक पिंच के करीब नमक डाल देंगे और पानी को उबलने देंगे। जब पानी उबलेगा तो हम इसमें pasta डाल देंगे। pasta डालने के बाद हम इसको हिला देंगे और आठ मिनट तक इसको पकाएंगे। pasta जो है अच्छी तरह से पक गया है, इससे ज़्यादा हमें नहीं गलाना है। अब हम एक स्ट्रेनर लेंगे और उसमें पास्ते को छान लेंगे। वाइट सॉस में बॉइल्ड किए हुए कॉर्न डाल दिए हैं और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। pasta डाल देंगे और धीमी आंच पर इसको पकाएंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि जो सॉस है वो पास्ते में अच्छी तरह से अंदर चली जाए। एक दो मिनट के लिए हम इसको धीमी आंच पर पास्ते को सॉस के साथ मिलाएंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनता है।
अब हम इसमें ग्रेट किया हुआ चीज़ या क्यूब्स या आप स्लाइस भी इसमें डाल सकते हैं और इसको मिक्स कर देंगे। इससे इसका टेस्ट बढ़ जाता है और क्रीमी टेक्सचर आता है। ये बहुत ही स्वाद बनता है, बच्चों को और बड़ों को सबको बहुत पसंद आता है। अब हम इसमें मिक्स हर्ब ऑरिगेनो डाल देंगे, चिल्ली फ्लेक्स डाल देंगे। काली मिर्च पाउडर डालने से इसमें बहुत ही अच्छा स्वाद और तीखापन आता है। अब हम इन सबको मिक्स कर देंगे। ये थोड़ी सी भूख में भी खाया जा सकता है। बहुत ही क्रीमी बना है और चीज़ी भी बना है। White sauce pasta बनकर तैयार हो गया है। चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं। ये बहुत ही अच्छा बना है। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और इस रेसिपी को ज़रूर बनाना और अपने अनुभव ज़रूर शेयर करना। गार्निश करेंगे इसको आरेगेनो या मिक्स हर्ब से। एक पिंच हम एक चुटकी काली मिर्च पाउडर डालेंगे, चिल्ली फ्लेक्स डालेंगे और ज़्यादा स्वाद करने के लिए। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटे का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो का आपको पता चल सके। मज़ा लीजिए, खाइए। नमस्कार।